भाई यूजी और यूटा ने मिलकर Sukuna Ki g*FAAD दी है भाई। तो गाइस JJK chapter 250 के स्पॉयलर्स आ चुके हैं और इसके अंदर सुकुना को यूजी एंड यूटा भयंकर तरीके से पेल रहे हैं। और चैप्टर की स्टार्टिंग में हमें बताया जाता है यूटा की डोमेन एक्सपेंशन के बारे में। तो यूटा की जो डोमेन है उसके अंदर अनलिमिटेड स्वर्ड्स प्रेजेंट रहेंगी और जितनी भी कर्स टेक्निक यूटा ने कॉपी करी है वो सब एक एक करके बटी रहेंगी इन स्वर्ड्स के अंदर, यानी कि एक स्वॉर्ड के अंदर एक कर्स टेक्निक। मतलब एक्चुअली में यूटा को खुद को नहीं पता होगा कि कौन से स्वॉर्ड के अंदर कौन सी कर्स टेक्निक है, लेकिन जैसे ही वो स्वॉर्ड को वील्ड करेगा वैसे ही उसे पता लग जाएगा कि हाँ भाई इस स्वॉर्ड के अंदर ये कर्स टेक्निक है। और यूटा उसकी डोमेन के अंदर जितना चाहे उतना कॉपी कर्स टेक्निक का यूज कर सकता है, जो कि इस चीज को और भी ज्यादा ब्रोकन बना देती है और सुकुना के लिए प्रॉब्लमेटिक। और फिर यूटा यूज करता है ध्रुव लकड़वाले की शिकिगामी टेक्निक को और रिका को भेजता है सुकुना के ऊपर अटैक करने के लिए, लेकिन सुकुना एक ही बारे में रिका को कहता है और फिर अपना यूजी भाई आता है और यूजी भाई अपना एक मुक्का मारता है सीधा सुकुना के ऊपर और सुकुना का पूरा सोल हिल जाता है भाई। फिर उसके बाद रिका बहन जी वापस से ऊपर से आती है सुकुना के ऊपर अटैक करने के लिए, लेकिन सुकुना उसके अटैक से वापस बच जाता है। एंड उसी को फॉलो अप करते हुए यूटा यूज करता है उरो की स्पेस बेंडिंग टेक्निक को, ताकि वो सुकुना के ऊपर खींच के मार सके। उसके बाद सुकुना भी रेडी हो जाता है इस अटैक को फेस करने के लिए, लेकिन सुकुना इसी दौरान ये सोचता है कि यार उसका जो कर्स एनर्जी पूल है वो तो यूटा के बराबर आ चुका है, यानी कि बहुत ज्यादा ड्रॉप डाउन हो चुका है उसके कर्स एनर्जी लेवल के अंदर। और अभी फिलहाल वो होलो विकर बास्केट का भी यूज कर रहा है, मतलब अगर उसने होलो विकर बास्केट का यूज करना बंद कर दिया ना, मतलब सुकुना का खेल एक ही बारी में टाटा बाय बाय खत्म हो जाएगा यार। और फिलहाल के लिए सुकुना इतना ड्रेन्ड आउट हो चुका है गोजो के साथ बैटल करने के बाद कि वो अपना डोमेन एक्सपेंशन भी यूज नहीं कर सकता भाई, और उसकी आरसीटी भी काफी स्लो हो गई है। और अगर बात रही डिसमेंटल की, तो डिसमेंटल भी यूज नहीं कर सकता, वरना तो डिसमेंटल का यूज करके सुकुना इन दोनों को कब का ठिकाने लगा दिया होता यार। तो मतलब कितना फंसा हुआ है सुकुना, तुम खुद देख लो अब। और फिर यूटा अपनी स्वॉर्ड फेंकता है सुकुना के ऊपर और सेम टाइम पे रिका यूजी को एज अ मिसाइल बना के फेंकती है सुकुना के ऊपर। एंड वैसे तो सुकुना यूटा की स्वॉर्ड को डॉज कर जाता है, लेकिन हमारे यूजी भैया की लात से कोई भी नहीं बच सकता। और वो लात जैसे ही सुकुना को पड़ती है भाई, सुकुना की आत्मा भाई बोलती है भाई अब नहीं हो रहा मुझसे। मतलब भाई यूजी की एक किक से सुकुना का पूरा सोल हिल जाता है यार। तो एक्चुअली में यूजी megumi की बॉडी और सुकुना के सोल के बीच के रियल्म को देख पा रहा है, ऑब्जर्व कर पा रहा है, महसूस कर पा रहा है। और उसके ऊपर अगर यूजी कंसिस्टेंटली अपने वार करते रहे, लप्पड़ चलाता रहेगा, तो फिर वो megumi की बॉडी और सुकुना के सोल को अलग कर सकता है, ताकि फिर megumi की बॉडी पे megumi का कंट्रोल वापस आ जाएगा। और ये जो बात वाला रिचुअल करके जो सुकुना ने अपनी सेटिंग बिठाई थी ना megumi की बॉडी के ऊपर आने की, वो सब खत्म हो जाएगा फिर। और फिर इसी दौरान सुकुना सोचता है कि यार यूजी की पंचेस से मेरा जो कर्स एनर्जी आउटपुट है वो तो कम हो ही रहा है, लेकिन उसके साथ में उसका जो megumi की बॉडी पे जो कंट्रोल है ना वो भी थोड़ा बहुत बीच के अंदर डल होता जा रहा है, यानी कि कंट्रोल छूटता जा रहा है। मतलब यूजी कमाल कर रहा है भाई इस चैप्टर में, और ये सुकुना के लिए एक प्रॉब्लम है। और फिर अचानक से आ जाता है यूटा, और यूटा यूज करता है टोगे की कर्स स्पीच का इस्तेमाल और सुकुना को फ्रीज कर देता है और हैंड टू हैंड सुकुना के ऊपर एक आइस ब्रेकर भी फेंक के मार देता है भाई। और जैसे ही सुकुना को संभलने का थोड़ा मौका मिलता है वैसे ही रिका आती है और रिका भी एक लप्पड़ दे देती है सुकुना के ऊपर। और इतना पिटने के बाद सुकुना बोलता है कि भाई बस अब मैं नहीं सहूंगा। एंड फिर सुकुना इन तीनों के अटैक्स को धीरे धीरे डॉज करना शुरू करता है और उसके बाद यूजी और यूटा के ऊपर वो अपने स्लैश का इस्तेमाल करता है और फिर रीका के ऊपर भी वो अपने स्लैशेस का इस्तेमाल करता है और फिर ये स्लैशेस अच्छे खासे लगते भी हैं यूजी और यूटा को। और फिर सुकुना कहता है कि इन स्लैशेस को उसको इनको छूकर मारना पड़ेगा, यानी कि यूटा और यूजी को छूकर इनको स्लैशेस मारना पड़ेगा, क्योंकि अभी सुकुना की कर्ज एनर्जी बहुत लो हो रखी है। और दूसरी बात, इन दोनों के डिफेंसिव एबिलिटीज काफी ज्यादा अपग्रेड हो चुकी है, क्योंकि भाई यूटा की तो आरसीटी काफी अच्छी है ही पहले से ही, और अब यूजी भी आरसीटी यूज कर रहा है। मतलब भाई तुम तो यूटा को देखो कि उसके डोमेन के अंदर यूजी भी प्रेजेंट है सुकुना के अलावा, लेकिन जो श्योर हिट इफेक्ट है वो सिर्फ सुकुना के ऊपर ही लागू है। मतलब सोचो यूटा ने सुकुना के लिए अलग से बैरियर बनाया है और इस चीज को लेकर तो सुकुना भी यूटा की तारीफ करता है भाई, क्योंकि ये चीज हर कोई नहीं कर सकता। और फिर इतना सब कुछ हो जाने के बाद सुकुना पूछता है यूजी और यूटा से कि भाई तुमने पिछले एक महीने में क्या क्या ट्रेनिंग करी है भाई, मुझे भी थोड़ा सीक्रेट बताओ। तो फिर यूजी बोलता है कि उसने बहुत मेहनत की है, हमने रोज 100 सिटअप्स, 100 स्क्वाट्स, 10 kilometre run every single day करा है, पूरा साइतामा का प्लान, मतलब कि बहुत मेहनत करी है। लेकिन यूटा कहता है कि we cheated. And फिर यूटा और यूजी दोनों साथ में कहते हैं ओ। और फिर यूटा सोचता है कि अगर gojo Satoru यानी कि गोजो सेंसे सुकुना को इतना वीक करके नहीं गए होते तो ये बंदा मुंह कब का पेल देता यार। और यूजी तो भाई ये सोचता रहता है कि अगर आज इस बंदे को हमने नहीं खत्म करा तो फिर ये पता नहीं आगे जाके कौन से कौन से कांड कर देगा, और ये सोचकर ही वो कांपने लगता है भाई। एंड फिर यूटा चार्ल्स की टेक्निक को यूज करता है फ्यूचर में पीक करने के लिए, ताकि वो सुकुना के मूवमेंट्स और उसके अटैक्स को देख सके। एंड then यूटा सुकुना के अटैक को डॉज करता है और उसके ऊपर एक कुंफू किक मारता है। और अगर तुम लोग सोच रहे हो कि ये भाई ये चार्ल्स की जो टेक्निक है फ्यूचर में पीक करने वाली, ये तो फिर यूटा इसको यूज करके सुकुना को हरा देगा, तो भाई ये जो टेक्निक है ये एरे गेरो के सामने तो बड़ी इफेक्टिव है, लेकिन सुकुना के सामने नहीं होगी। तो मतलब छोटा सा यूज कर सकता है सुकुना इस चीज का, और उसने करा भी है। और जैसे ये लात सुकुना के ऊपर पड़ती है तो सुकुना सोचता है कि भाई ये यूटा कितनी और टेक्निक्स का यूज करेगा। मतलब कि सबसे पहले इसने ध्रुव लक्कड़ वाले की शिगामी वाली टेक्निक को यूज करी, उसके बाद उरो की स्पेस बेंडिंग टेक्निक, उसके बाद इनुमाकी की कर्स स्पीच, एंड then अभी उसने चार्ल्स की टेक्निक को यूज करा है, और उसने तो अपनी डोमेन भी एंजल की कर्स टेक्निक यानी कि जेकब्स लैडर के थ्रू बनाई है भाई। ये सुकुना कह रहा है। एंड यूटा का मानना यह है कि जितनी डिफरेंट डिफरेंट कर्स टेक्निक्स का वो यूज कर रहा है सुकुना को मारने के लिए, तो सुकुना को थोड़ा टाइम लग रहा है उन सब चीजों को, उन सारे अटैक्स को एनालाइज करने में। और उसी बीच में यूटा सुकुना को हिट कर रहा है अपने अटैक से और सुकुना को डैमेज पड़ रहा है। एंड then Sukuna फिर अचानक से सोचता है कि क्या यूटा ने गोजो की इन्फिनिटी को भी कॉपी कर लिया क्या? एंड इसका आंसर सिंपल सा है, नो। तो अगर इस बारे में थोड़ा डिटेल में बात करें तो यूटा के लिए इन्फिनिटी को कॉपी करना और उसको यूज करना बहुत ज्यादा डिफिकल्ट होने वाला है। तो चलो मान लेते हैं कि यूटा ने इन्फिनिटी को कॉपी कर लिया है, लेकिन इन्फिनिटी को अच्छे से कंट्रोल करने के लिए और उसका यूज करने के लिए यूटा को रिक्वायर्ड रहेगी सिक्स आईज, जो कि कॉपी नहीं हो सकती है, क्योंकि सिक्स आईज कोई टेक्निक नहीं है, वो एक फिजिकल एबिलिटी टाइप का कुछ बोल सकते हैं, फिजिकल चीज बोल सकते हो जिसके साथ बंदा बॉर्न होता है या जिस बंदे के पास वो चीज होती है। जैसे कि gojo Satoru सिक्स आईज के साथ बॉर्न हुआ था, इसलिए वो अपनी सिक्स आईज को अवेकन कर पाया और उसका यूज कर सका। एंड फिर भी अगर यूटा इन्फिनिटी का यूज करता है विदाउट सिक्स आईज तो फिर उसकी कर्ज एनर्जी इतनी जल्दी ड्रेन हो जाएगी कि वो सुकुना के साथ आगे बैटल कर ही नहीं पाएगा। एंड देन बैटल आगे बढ़ता है एंड फिर यूटा यूज करता है उरो की स्पेस बेंडिंग टेक्निक को और उसके थ्रू निकालता है अपनी स्वॉर्ड को ताकि वो अटैक कर सके सुकुना के ऊपर। लेकिन सुकुना यूटा की स्वॉर्ड को हैंड टू हैंड पकड़ लेता है एंड स्वॉर्ड को पकड़ते ही सुकुना के फेस के ऊपर स्लैशेस लगना शुरू हो जाते हैं। यानी कि इस टाइम यूटा यूज करता है सुकुना की ही एक टेक्निक को जिसका नाम है क्लीव, जो कि स्लैशिंग टेक्निक है। मतलब भाई सुकुना की टेक्निक को सुकुना पे यूज करके मार रहा है भाई। और भाई एडिटर नोट के अंदर तो ये भी लिखा हुआ था कि Sukuna's own slashes rain down on him, यानी कि सोचो सुकुना की टेक्निक सुकुना के ऊपर ही भारी पड़ गई। और इसी के साथ हो जाता है चैप्टर समा। तो यार मुझे तो काफी personally अच्छा लगा ये चैप्टर, यूजी एंड यूटा जो पेल रहा है सुकुना को। एंड बाकी तो नेक्स्ट वीक भी ब्रेक नहीं है manga का, तो एक और चैप्टर आएगा एंड देखते हैं आगे क्या होता है। पर हम सब जानते हैं कि सुकुना द स्ट्रॉन्गेस्ट है और वो इन दोनों को ऐसे नहीं छोड़ने वाला, मतलब कुछ ना कुछ तो कांड होने वाला है आने वाले चैप्टर्स में। और अगर आप लोगों को भी जानना है कि सुकुना द स्ट्रॉन्गेस्ट क्यों है तो इस वीडियो को चेकआउट करो। ए टू जी सब कुछ बात करी है हमने सुकुना के बारे में, उसकी पास्ट के बारे में, उसके पावर एंड एबिलिटीज के बारे में भी अच्छे से मैंने बात करी है, एक्सप्लेन करा है। तो इस वीडियो को देखो एंड कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आपको ये चैप्टर कैसा लगा। एंड अभी तक ये वीडियो देखा है तो प्लीज लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना। बाकी मैं मिलता हूँ तुमसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।